Hello brain book kid, कैसे हो आप सभी? सब्जी ले लो सब्जी, सब्जी ले लो सब्जी। अरे मम्मी ने पता है मुझे सब्जी लाने के लिए कहा, लेकिन मैंने देखा कि घर में ताज़ा सब्जियां नहीं थी, तो मैंने सोचा स्पेस से ही लेके आ जाती हूँ, फिर मम्मी भी बहुत खुश हो जाएंगी। अरे वाह, ये सब्जियां देखो कितनी ही हेल्दी सब्जियां लग रही हैं। और ये पता है कहाँ उगी हैं? स्पेस में। तो चलो चलो सब्जी लेने स्पेस। कौन कौन BRAIN BOOK KID ready है? और वहाँ एक बहुत सुंदर फ्लावर भी है, देखो ऑरेंज कलर का। अरे हमारे ये एस्ट्रोनॉट कहाँ आ गए हैं और ये फ्लावर्स क्या कर रहा है यहाँ पर? चलिए जानते हैं Space Gardening के बारे में। NASA recently shared a picture of a flower blooming in space. Let's take a trip to the space garden and know more about growing plants in space. NASA ने रिसेंटली एक पिक्चर शेयर की है और वहाँ पर स्पेस में सब्जियाँ भी उगा रहे हैं, तो उसके बारे में हम जानते हैं। कौन कौन जा चलने वाला है स्पेस में सब्जियों को लेने। जनरली हमारी मम्मी को तो हमने देखा था कि घर के गार्डन में ही फ्लावर्स उगाती हैं, सुंदर सुंदर से फ्लावर्स, कभी-कभी सब्जियां भी उगाती हैं। लेकिन ये तो बहुत सरप्राइजिंग है कि स्पेस में हमारे साइंटिस्ट सब्जियां उगा रहे हैं। तो चलिए जान देखते हैं। देखिए इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, क्या लिखा है? फर्स्ट फ्लावर। ये है स्कॉट केली, जिन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज से शेयर किया था कि एक पिक्चर फ्लावर का। देखिए first ever flower grown in space. ये एक फ्लावर उन्होंने फर्स्ट शेयर किया था स्पेस से। और इस फ्लावर का क्या नाम है बच्चों? जिनिया। ये है ऑरेंज कलर के पेटल्स हैं इसमें, कितना सुंदर फ्लावर है। तो ये जो फ्लावर है घर के गार्डन में नहीं, स्पेस में उगाया गया है। तो आप सबको सरप्राइज लगा ना BRAIN BOOK KID. तो हम आगे जानेंगे कि कैसे उगाया था उन्होंने स्पेस में फ्लावर। तो चलिए देखते हैं। वन टू, देखिए ये फ्लावर कैसे उगाया गया है। नीचे, अरे नीचे मिट्टी तो है ही नहीं, ये तो कुछ बैग जैसा लग रहा है। इसके बारे में हम आगे जानेंगे। क्या है इस फ्लावर का नाम? जिनिया। ये first flower grown in space. देखिए एरो से बताया गया है कि ये ब्लैक कलर के बैग्स होते हैं, इसमें हम फ्लावर्स को उगाते हैं। फ्लावर कितना हेल्दी लग रहा है। नीचे एक और छोटा सा फ्लावर आया, आप सभी को दिख रहा है BRAIN BOOK KID? ढूंढिए ढूंढिए एक और फ्लावर। कितने फ्लावर्स हैं यहाँ, काउंट कीजिए। वन और नीचे एक और है one one plus one is two. तो हम जानेंगे कि ये दिखता कैसा है स्पेस में। आप सब देखना चाहते हैं कि फ्लावर जब स्पेस में था तो कैसा दिखता था और इसमें मिट्टी क्यों नहीं डाली गई है, बिना मिट्टी के कैसे उग जाता है। तो बच्चों, हर प्रॉब्लम का सलूशन निकाल दिया है हमारे एस्ट्रोनॉट्स ने। तो हम जानेंगे कि कैसे आगे बहुत सारी सब्जियां उगाई गई हैं और क्या ज़रूरत पड़ गई थी उन्हें सब्जियां की। तो चलिए देखते हैं आगे। First space flower. The colorful picture of zinnia flower on the left of the page was shared by NASA in January 22 year 2016 and was clicked by astronaut Scott Kelly ने ये पिक्चर शेयर किया था। कब? 2016 में। It was the first flower to be ever grown in the space. यह पहला फ्लावर है जो जो स्पेस में उगाया गया था and was developed as a project of International Space Station Plant Development System called Veggie. The picture released by NASA shows the space flower zinnia with the orange petals in full bloom and its tangled leaves. The image also shown an out of the focus earth and the blackness of the space. तो चलो हम देखते हैं ये वाली पिक्चर जो है कौन सा फ्लावर है, ये जिनिया फ्लावर स्पेस में दिखता कैसा है। ये शेयर किया था हमारे नासा के द्वारा। नासा में जो एस्ट्रोनॉट है स्कॉट केली ने, और कौन सी ईयर में शेयर किया था? 2016। उनका प्रोजेक्ट है नासा का कि स्पेस में फ्लावर उगाना, उसका क्या नाम है? Veggie. International Space Station Plant Development System called veggies. तो हम आगे जानेंगे कि कौन-कौन सी वेजीज उगाई हैं, और उसके पहले हम देखते हैं कि हमारा ये जो जीनिया फ्लावर स्पेस में दिखता कैसा है। तो चलिए, हेलो BRAIN BOOK KID, चलो बताइए। Hello, I am first space flower, please tell me the name. बताइए बताइए BRAIN BOOK KID, इसका नाम क्या है? करेक्ट, I am zinnia. कितना ब्यूटीफुल फ्लावर है, इसकी ऑरेंज पेटल्स हैं और ये स्पेस में कितना अच्छा लग रहा है। ऐसे पिक्चर तो हमने कभी सोचा ही नहीं। हमारी मम्मी तो घर में ही फ्लावर उगा देती हैं बहुत सारे, लेकिन हमारे जो साइंटिस्ट हैं नासा के, उन्होंने तो स्पेस में भी फ्लावर उगाया है। कितना सुंदर है ये जो पीछे ब्लू ब्लू दिख रहा है, ये स्पेस है। और हम जानेंगे इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो आर you excited? Yes, चलिए जानते हैं। पौधों में जब हम पानी डालते हैं तो बड़े हो जाते हैं। अरे लेकिन यहाँ लगेज क्यों आ गए? काउंट कीजिए लगेजेस को। ये है six luggage. NASA space garden veggie, the vegetable production system known as veggie in a space garden situated on the space station. The veggie garden is about the size of a six cabinet and typically holds six plants. ये एक सिक्स लगेज जो हमने लगेजेस काउंट किए थे, सिक्स लगेज को यदि हम आसपास रख दें तो उतना बड़ा हमारा ये गार्डन होता है, जिसमें हम कितने प्लांट्स लगा सकते हैं? सिक्स प्लांट्स लगा सकते हैं। और यहाँ पर कैबिनेट जैसा बनाया है, तो हम देखेंगे यहाँ पर जो लाइट दी हुई है कौन से कलर की है, ये पिंक जैसी लाइट मजेंटा कलर दिख रहा है, तो वो क्या करता है। और यहाँ पर प्लांट्स हमें उगाने के लिए हम जनरली मिट्टी का यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पर मड नहीं है, सॉइल नहीं है, तो यहाँ पर कैसे उगा रहे हैं? बीन बैग्स होते हैं यहाँ पर, उसमें उगाया जाता है। तो हम इसको क्लोज़अप देखते हैं। देखिए यहाँ पर लाइट पड़ रही है, बहुत सारे प्लांट्स रखे हुए हैं, उग रहे हैं और ये स्पेस में उग रहे हैं। देखिए BRAIN BOOK KID कौन कौन सी वेजीज है उसके बारे में हम नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। तो आपको सरप्राइज लगा ना इतनी सारी वेजेस को देख के। तो चलिए हम नेक्स्ट एपिसोड में स्पेस से क्या लेके आएंगे, ताज़ी ताज़ी सब्जियां। और हमारी मम्मी भी वो खुश हो जाएंगी कितनी फ्रेश वेजीज हैं। फिर हम बनाएंगे ताज़ी ताज़ी सब्जियां। तो कौन कौन चलने वाला है स्पेस में सब्जियों को तोड़ने नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बोलिए BRAIN BOOK KID। और हाँ बच्चों, आपको दो से तीन बार इस एपिसोड को रीड करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। बाय बाय बच्चों, बाय बाय।